नमस्कार, मैं हूं संजय किशोर। इंग्लैंड की टीम करीब 17 साल बाद पाकिस्तान के दौरे पर है। दोनों देशों के बीच 7 T20 और 3 टेस्ट मैच खेले जाएंगे। इस बारे में बातचीत करने के लिए हमारे साथ पाकिस्तान के पूर्व क्रिकेटर वाजिद खान सर मौजूद हैं। वाजिद खान सर, NDTV पर आपका स्वागत है। वाजिद खान सर ने पाकिस्तान के लिए एक टेस्ट और 5 वनडे मैच खेले हैं। वाजिद खान सर, 17 साल बाद जो इंग्लैंड की टीम पाकिस्तान पहुंची है, किस तरह का उत्साह है लोगों में, खासकर वहां पाकिस्तान में?
देखिए, जाहिर है इतने सालों के बाद इंग्लैंड की टीम जब पाकिस्तान पहुंचेगी तो जैसे ही वो फ्लाइट लैंड हुई है तो सारा जो फोकस है वो शिफ्ट हो गया है क्रिकेट पे। सब यही बात कर रहे हैं कि अब मुकाबला कराची में जॉस बटलर खेलेगा और इंग्लैंड की टीम इतने सालों के बाद पाकिस्तान में खेल रही है। ये एक मैं अगर कहूँ तो प्रोसेस रहा है। PSL, उसके बाद काफ़ी सारी टीमें आई, वेस्ट इंडीज़ आया, श्रीलंका आया, बांग्लादेश आया और साउथ अफ्रीका आए, उसके बाद ऑस्ट्रेलिया आया। जो ऑस्ट्रेलिया का भी क्योंकि एक बड़ी टीम आई थी पाकिस्तान, तो उसमें भी काफ़ी रिस्पांस लोगों का और एक्साइटमेंट बहुत बढ़ी हुई थी। अभी भी जैसे इंग्लैंड की टीम आई है तो जब ऐसी बड़ी टीमें, एक तो जाहिर है पाकिस्तान में तो बहुत रिस्पांस है, लेकिन जब बड़ी टीमें आ रही हैं तो अब ऐसे लग रहा है कि चीज़ें नॉर्मलाइज हो गई हैं और पाकिस्तान में अब वो श्रीलंका इंसिडेंट से पहले की जो क्रिकेट थी वो अब रिटर्न हो रही है और शायद ये इनका इम्पैक्ट, इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया, ये बड़ी टीमों का इम्पैक्ट ज़्यादा होता है वर्ल्ड क्रिकेट।
आप किस तरह की मुकाबले की उम्मीद कर रहे हैं आप? पाकिस्तान के पास अच्छे बल्लेबाज हैं, बॉलर्स भी अच्छे हैं, बल्कि पाकिस्तान की टीम हमेशा से ही काफी मजबूत मानी जाती रही है, खासकर अगर अपने पिचेस पर खेल रही है तो।
देखिए, टेस्ट भी होगा पाकिस्तान का, क्योंकि इंग्लैंड की जो आपको जैसे पता है वाइट बॉल डेप्थ बहुत ही ज़बरदस्त है और जिस किस्म की वो क्रिकेट खेलते हैं वाइट बॉल में स्पेशली, ये पाकिस्तान के लिए टेस्ट होगा। एक जो अच्छी बात है कि पाकिस्तान की बॉलिंग, शाहीन शाह अफरीदी अनफिट है, लेकिन उनकी बॉलिंग काफ़ी सेटल्ड है। शादाब खान फॉर्म में आ गए हैं, नवाज ने बड़ी अच्छी बॉलिंग की है, फास्ट बॉलिंग नसीम शाह कर रहे हैं। तो मुकाबले मेरे हिसाब से बड़े अच्छे होने चाहिए, एंटरटेनमेंट ज़रूर होगी, क्योंकि इंग्लैंड तो खेलती ही ऐसे है, वो जिस तरह जारहाना उनका स्टाइल होता है, तो एंटरटेनमेंट बहुत अच्छी होगी। मेरे ख्याल मुकाबला ज़्यादातर ये होगा कि पाकिस्तान की बॉलिंग और इंग्लैंड की बैटिंग। अगर पाकिस्तान की बॉलिंग इंग्लैंड पे थोड़ा सा भी हावी होगी तो फिर मैच पाकिस्तान की तरफ स्विंग कर जाएगा, लेकिन मेरे हिसाब से काफ़ी एंटरटेनिंग और क्लोज मुकाबले होने चाहिए।
आपने कही कि पाकिस्तान की बॉलिंग और इंग्लैंड की बैटिंग के बीच मुकाबला होगा। बाबर आजम के बारे में क्या कहेंगे? एशिया कप में हालांकि वो चल नहीं पाए थे, लेकिन T20 और वनडे में टॉप पर चल रहे थे, तो उनके बारे में क्या सोच है आपकी?
देखिए, बाबर पहली दफ़ा ही ऐसा मुझे याद पड़ा है कि वो फेल हुए हैं और रन्स नहीं किए। अमूमन बाबर का ऐसे ज़्यादा मैचेस वो फेल नहीं होते और पिछले 1.5 साल 2 साल से बहुत ही अच्छी फॉर्म है, तो उनकी फॉर्म का मेरा ख्याल इतना कोई लोगों को परेशानी नहीं है क्योंकि बाबर वापस आ जाती है। परेशानी जो रही है और जो काफ़ी डिस्कस हो रही है वो यही हो रही है कि पाकिस्तान पहले पावर प्ले और पहले 10 ओवर ज़्यादा अटैकिंग, बैट से ज़्यादा अटैकिंग क्रिकेट नहीं खेल रहा, जिसकी वजह से शायद परेशानी हो रही है उनको और शायद वो बड़े टारगेट्स अचीव नहीं कर रहे। तो वो एक इशू है जो देखना पड़ेगा कि कैसे बाबर और रिजवान एड्रेस करते हैं। बाबर की फॉर्म की मेरे ख्याल ज़्यादा लोगों को टेंशन नहीं है क्योंकि वो ऐसा मतलब ट्रैक रिकॉर्ड देखें तो ऐसा कभी हुआ नहीं है कि वो ज़्यादा देर तक आउट ऑफ फॉर्म रहे। लेकिन जो थोड़ी सी परेशानी ये ज़रूर है कि पावर प्ले में हमारी ओपनिंग जोड़ी और नंबर 3 पावर प्ले फुली इस्तेमाल नहीं कर रहे, वो इस्तेमाल करना ज़रूरी है क्योंकि आपको पता है कि वर्ल्ड कप ऑस्ट्रेलिया में है, तो ऑस्ट्रेलिया में तो लंबे स्कोर होते हैं, रन 200 के लगभग होते हैं, तो वही मतलब सिचुएशन आप वो उसकी प्रेपरेशन के लिए खेल रहे हैं और ये सारी सीरीज उसके लिए ही है, तो उसी हिसाब से आपको उस किस्म की उस ब्रांड ऑफ क्रिकेट वो उस किस्म की ब्रांड ऑफ क्रिकेट खेलनी पड़ेगी।
तो मोहम्मद रिजवान पर काफी जिम्मेदारी होगी अगर बाबर आजम का फॉर्म वापस में नहीं आते हैं, तो आपको लगता है कि उस जिम्मेदारी को वो निभा सकते हैं, कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं?
नहीं, रिजवान कैरी फॉरवर्ड तो उन्होंने एशिया कप में की, नंबर 1 T20 player है, लेकिन सवाल फिर वहीं पे है कि क्योंकि जो पहले 6 या 10 ओवर से पाकिस्तान थोड़ा कंजर्वेटिव खेलता है, उसकी वजह से पाकिस्तान को नुकसान हो रहा है कि अगर आप 65 या 70 के लगभग पहले 10 ओवर में होंगे तो फिर 180 190 करना ज़रा मुश्किल है। तो वो जो शुरू की जो अप्रोच है उसमें थोड़ी सी पाकिस्तान को वर्क करना पड़ेगा। रिजवान कंसिस्टेंट बहुत है, सिर्फ जो बात हो रही है अब पिछले 2-3 महीने से वो ये है कि स्ट्राइक रेट कैसे इम्प्रूव किया जाए, कैसे आप शुरू में ही अटैक करें ताकि जो मिडिल ऑर्डर आपका आए तो ऐसा ना हो कि उनको हर दफ़ा 10 ओवर में 100 या 100 से ज़्यादा रन बनाने हों, उनको थोड़ा सा लीवे मिलना चाहिए। और वो जैसे कि इंडिया ने अपनी अप्रोच चेंज की और काफ़ी जो टॉप T20 playing Nations हैं वो ऐसे ही करती हैं कि शुरू से ही कोशिश करती हैं अटैक करें और अटैक करे ही चली जाती हैं, क्योंकि T20 cricket में अगर आप 20 ओवर के बाद 130 या 40 पे 5 आउट हैं तो वो 5 विकेटों का आपको कोई फ़ायदा नहीं है, आपको फ़ायदा रन्स का है। अगर आप ऑल आउट भी हो जाते हैं और 180 तक चले जाते हैं तो वो बेटर स्कोर है। तो ये अप्रोच थोड़ी सी पाकिस्तान को क्यों ये अप्रोच करनी पड़ेगी, क्योंकि बिगर पिक्चर को आप देखें तो ऑस्ट्रेलिया में ऐसे ही होगा कि बहुत कम ऐसे मैचेस होंगे जो लो स्कोरिंग होंगे।
तो आपने बिगर पिक्चर की बात की, तो क्या शाहीन शाह अफरीदी वर्ल्ड कप के पहले फिट हो जाएंगे?
देखिए, रिपोर्ट्स तो यही आ रही हैं कि बिल्कुल प्रोग्रेस उसका वर्ल्ड कप के फिट होने के मुताबिक ही चल रहा है और अच्छा प्रोग्रेस चल रहा है। फिट तो वो हो जाएंगे, लेकिन सबको जो इशू होगा वो ये होगा कि वर्ल्ड कप से पहले आया कि वो कोई मैच खेल सकेंगे, आया कि वो अपनी बॉलिंग रिदम दोबारा उसी तरह ला सकेंगे, क्योंकि ये बॉलिंग रिदम तो उनका पिछले मतलब साल डेढ़ साल से तो वो कोई मैच ही नहीं उन्होंने मिस किया था, वो तो कंसिस्टेंटली हर फॉर्मेट खेल रहा था, तो वो रिदम इनका बहुत ही अच्छा चल रहा था। तो अब वो पहली दफ़ा ऐसे हुआ है कि एक ब्रेक आई है उनकी बॉलिंग में, तो वो थोड़ी सी परेशानी वो ज़रूर होगी कि बॉलिंग फिटनेस उनकी कितनी अच्छी होगी। लेकिन जो रिहैब की रिपोर्ट्स कल भी आई हैं वो यही है कि रिहैब जो है वो ऑन टारगेट है।
बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए, समय देने के लिए। और एक अच्छी बात है कि जो श्रृंखला है, जो सीरीज है, इसका भारत में भी प्रसारण हो रहा है। आप सोनी 6 पर और सोनी HD 6 पर 20 सितंबर से 8 बजे से मैचेस देख सकते हैं। पहले T20 खेली जाएंगी, उसके बाद 3 मैचों की टेस्ट सीरीज है। बहुत बहुत शुक्रिया।